Friends, please like, share and subscribe my channel. Thank you so much. Hello my all lovely students and my all friends, welcome you all in a science class. Friends, अब तक आप लोगों ने science का 6 चैप्टर कंप्लीट कर लिया है, ठीक है। और अगर आप लोगों ने चैप्टर नहीं पढ़ा है तो उसे जाके प्लेलिस्ट में अभी देखिए, ठीक है। एक दिन में नहीं, लेकिन आप एक दिन में 2 चैप्टर कवर कर सकते हैं, ठीक है। तो अगर आप लोगों ने इसके पहले का लेक्चर अटेंड नहीं किया है तो उसे ज़रूर अटेंड कर लीजिए, ठीक है बच्चों। आज हम पढ़ेंगे Chapter-7 और ये है class 1 का, ठीक है, class 1 का science का Chapter-7, be healthy, स्वस्थ रहो, ठीक है। तो इसमें हम देखेंगे, इस चैप्टर में हम पढ़ेंगे हेल्दी हैबिट्स क्या है, ठीक है। और इसके पहले हम लोगों ने क्या देखा था, फूड के बारे में पढ़ा था, ठीक है। Chapter-6 में क्या था, फूड, और Chapter-7 में है be healthy, ठीक है। और अगर चैनल को आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे, और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, जिससे आपको वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले और आप लोग तुरंत अपना क्लास देख सकें, ठीक है। तो चलिए आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। Our body is like a machine. हमारा जो शरीर है, हमारा जो बॉडी है, वो एक मशीन की तरह है। लाइक अदर मशीन, जैसे अदर जो जैसे अन्य मशीन होती हैं उसी तरह। It also needs to be cleaned and take care of. इसको ज़रूरत होती है क्लीन करने की और इसकी देखभाल करने की। यानी जो आपका बॉडी है, जो हमारा बॉडी है, ये एक मशीन की तरह है, ऑल टाइम वर्क करता रहता है, तो इसको क्लीन रखना बहुत ज़रूरी है और बॉडी की देखभाल करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। We should follow healthy habits to stay fit. हमें हेल्दी हैबिट को फॉलो करना चाहिए फिट रहने के लिए, ठीक है। We must eat healthy food, keep our body and surroundings clean, ठीक है। Take rest, exercises daily and play games to stay fit. Healthy रहने के लिए हमें क्या करना चाहिए, हेल्दी फूड खाना चाहिए, ठीक है। Keep our body and surrounding clean, हमारे आसपास और अपने बॉडी को पूरा क्लीन करना रखना चाहिए, साफ सुथरा रखना चाहिए, ठीक है। रेस्ट करना चाहिए, प्रॉपर रेस्ट करना चाहिए, एक्सरसाइज डेली करनी चाहिए और गेम खेलना चाहिए फिट रहने के लिए, ठीक है। तो फिट रहने के लिए क्या-क्या करना चाहिए बच्चों, हेल्दी फूड खाना चाहिए और अपनी बॉडी को क्लीन करना चाहिए और अपने आसपास की जो सराउंडिंग, आपके आसपास का जो एरिया है उसे भी क्लीन रखना चाहिए, प्रॉपर रेस्ट करना चाहिए, एक्सरसाइज डेली करनी चाहिए और गेम खेलना चाहिए, ठीक है, जिससे आप फिट रह सकें।
कीपिंग क्लीन, अब क्लीन कैसे रखते हैं ये इसके बारे में जानेंगे हम। We should follow some good habits to stay clean. हमें फॉलो करना चाहिए कुछ गुड हैबिट्स स्टे क्लीन, साफ रह, साफ सुथरा रहने के लिए कुछ अच्छी आदतों को अपने डेली रूटीन में शामिल करना चाहिए। वो क्या है? सबसे पहली है brush your teeth every day in the morning and at night. आपको ब्रश करना चाहिए, सुबह में तो करना ही चाहिए, रात में भी सोने से पहले ब्रश करना चाहिए। नाइट में भी जब आप खाना खा लेते हैं तो खाना खाने के तुरंत बाद नहीं करना चाहिए बच्चों, खाना खाने के कम से कम 10 से 15 मिनट बाद आपको ब्रश करना चाहिए, ठीक है। यानी दो टाइम आपको ब्रश करना चाहिए, एवरी मॉर्निंग एवरी नाइट, ठीक है। Bath daily with clean water, और क्लीन वाटर से यानी साफ पानी से डेली बात करना चाहिए, यानी डेली नहाना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट है comb your hair properly and oil it daily. आपको अपने बालों में कंघी करनी चाहिए प्रॉपर तरीके से और डेली ऑयलिंग करना चाहिए, ठीक है। डेली ऑयल अगर आपको नहीं भी करते हैं तो कम से कम हफ्ते में टू टू थ्री टाइम्स आपको ऑयलिंग बालों में करनी चाहिए ताकि आपके बाल, बाल हेल्दी रहें, ठीक है। Use a handkerchief while coughing and sneezing. जब आपको सर्दी होती है, कफ होता है कुछ भी, तो आपको हैंकरचीफ यानी रुमाल का यूज़ करना चाहिए, ठीक है। Wash your hands before and after eating food. जब भी आप भोजन करते हैं उसके पहले, जब भी आप खाना खाते हैं उसके पहले आपको क्या करना चाहिए, हाथ धुलना चाहिए और खाना खाने के बाद भी हाथ धुलना चाहिए, ठीक है। ये क्या थी, क्लीनिंग हैबिट थी, आपको बॉडी को क्लीन रखने की हैबिट्स ये थी, ठीक है। यहाँ पे देखिए बाथिंग, ये छोटा बच्चा क्या कर रहा है, नहा रहा है ना, डेली नहाना चाहिए। बालों में देखिए यहाँ पे ब-, कंघी कर रही, बालों में डेली कॉम करना चाहिए। और जब भी आपको छींक आए या कोई प्रॉब्लम हो तो आपको हैंकरचीफ यहाँ पे देखिए रुमाल का यूज़ करना चाहिए, ठीक है। और ये क्या है, खाना, प्रॉपर हेल्दी फूड, नहीं ब्रश करना चाहिए आपको डेली, खाना खाने के बाद हाथ धुलना चाहिए और ब्रश करना चाहिए, ठीक है। Wash your face, hands and feet after playing. और जब भी आप गेम खेल के आते हैं या कहीं से बाहर से आते हैं तो आपको अपना फेस धुलना चाहिए, हाथ धुलना चाहिए और अपना पैर भी धुलना चाहिए खेलने के बाद, ठीक है। खेलने के बाद आप जब भी आते हैं तो आपको अपना हाथ, पैर, मुंह अच्छे से धुलना चाहिए, ठीक है। ट्रिम योर नेल्स रेगुलरली, और अपने नेल्स को भी ट्रिम काटते रहना चाहिए, नेल्स बड़े नहीं रखना चाहिए, ठीक है। तो ये सब क्या थी, पूरी बॉडी को क्लीन करने की हैबिट्स थी। अगर आप ये काम डेली करते हैं तो आप फिट रहेंगे, हेल्दी रहेंगे, ठीक है बच्चों। अब देखते हैं फैक्टरपीडिया में क्या है। Small baby sleep about 16 hours in a day. जो छोटे बच्चे होते हैं वो एक दिन में 16 आवर्स यानी 16 घंटे सोते हैं, ठीक है। लेकिन बड़े बच्चों को 16 घंटे नहीं सोना चाहिए, 8 आवर ओनली, ठीक है। ये जो छोटे बेबी होते हैं ना, एकदम छोटे से, वो एक दिन में 16 आवर सोते हैं, ठीक है।
अब आते हैं एक्सरसाइज पे, जो कि बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है फिट रहने के लिए। To keep fit remember the following option, options, ठीक है। फिट रहने के लिए आपको जो पॉ-, जो नीचे पॉइंट्स दिए गए हैं इसे याद रखना है। क्या पॉइंट्स हैं, चलिए देखते हैं। Exercises play an important role in keeping us fit. Exercise बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले, रोल प्ले करता है फिट रहने में, ठीक है। We should includes exercise in our daily routine. हमें अपने डेली रूटीन में एक्सरसाइज को ज़रूर फो-, करना चाहिए शामिल, ठीक है। अगर कम टाइम है तो थोड़े देरों की एक्सरसाइज करो, ज़्यादा टाइम है तो आप एक घंटे भी एक्सरसाइज कर सकते हैं, ठीक है। नहीं तो आप 10 से 15 मिनट भी एक्सरसाइज करके फिट रह सकते हैं, ठीक है। Regular physical exercise keep the body fit and healthy. अगर आप डेली एक्सरसाइज करते हो, यानी रेगुलर जो फिजिकल एक्सरसाइजेज होती हैं वो बॉडी को फिट और हेल्दी यानी स्वस्थ रखती हैं, ठीक है बच्चों। Walking, skipping, running and jogging are also good exercises. Walking यानी वॉकिंग वो भी स्लोली स्लोली नहीं, एक्सरसाइज में वॉक, अगर आप फास्ट वॉक करते हैं, रस्सी कूदते हैं, दौड़, दौड़ लगाते हैं, जॉगिंग करते हैं यानी स्लोली स्लोली दौड़ते हैं, तो ये सब क्या है, गुड एक्सरसाइज, अच्छी एक्सरसाइजेस हैं। और ये आप 10 से 15 मिनट अगर कर लेते हैं, आपके पास बहुत कम टाइम है, दस, दस मिनट भी अगर आप रनिंग या वॉकिंग या इसमें से कुछ भी करते हैं, सारा एक साथ नहीं करना है, आप वॉकिंग कर लीजिए, स्किपिंग कर लीजिए, रनिंग कर लीजिए, जॉगिंग कर लीजिए, कुछ भी, तो इससे आपकी बॉडी फिट और हेल्दी रहेगी, ठीक है। ये फुल बॉडी एक्सरसाइज है। अब देखते हैं हेल्दी फूड हैबिट्स, यानी स्वस्थ रहने की जो हेल्दी फूड हैबिट्स है वो क्या है। We should have cereals, pulses, milk, green vegetables and fruits in our daily meal. हमें अपने डेली का जो मील है, डेली जो हम भोजन करते हैं, उसमें सीरियल्स यानी अनाज, पल्सेस, दाल, दालें, दूध, ग्रीन वेजिटेबल, हरी सब्जियां और फ्रूट्स यानी फल को शामिल करना चाहिए डेली मील में, ठीक है। Water is very important for every living being to stay active. Water यानी पानी बहुत ही इम्पॉर्टेंट है एवरी लिविंग बीइंग के लिए एक्टिव रहने के लिए, यानी बिना पानी के आप रह सकते हैं, बिना पानी के आप पूरा दिन एक दिन रहिए, देखिए हालत ख़राब हो जाती है, है ना। तो एक्टिव रहने के लिए पानी बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, जो भी लिविंग बीइंग्स यानी जो भी जीवित प्राणी हैं, ठीक है। इट कीप्स अस हेल्दी, इसकी क्या रखता है, हमें हेल्दी रखता है, स्वस्थ रखता है। अगर आप पानी कम पियेंगे तो आपको डिहाइड्रेशन होने लगेगा, आपकी बॉडी रूखी होने लगेगी और बहुत सारी स्किन प्रॉब्लम भी आपको होने लगेगा। तो इसलिए प्रॉपर 6 टू 8 ग्लास पानी डेली पीना चाहिए, ठीक है।
We should take our meals at fix time every day. हमें अपना जो भोजन है वो फिक्स टाइम पे लेना चाहिए, ठीक है। ऐसा नहीं है कि एक दिन अगर कभी आपने आठ बजे, आठ बजे ब्रेकफास्ट कर लिया, दूसरे दिन आप दस बजे ब्रेकफास्ट कर रहे हैं, नहीं, आपके खाने का ब्रेकफास्ट हो गया, लंच हो गया या आपका नाइट डिनर हो गया, नाइट का भोजन हो गया, उसका जो टाइमिंग होता है वो फिक्स होना चाहिए, ठीक है। अब देखते हैं हेल्दी रेस्टिंग हैबिट्स। अब हेल्दी रेस्टिंग हैबिट्स यानी आराम करने की जो हैबिट्स है, जो अच्छी आदतें हैं, उसके बारे में जानते हैं। To stay healthy we need rest. हमें हेल्दी रखने के, रहने के लिए रेस्ट करने की ज़रूरत है, आराम करने की आवश्यकता होती है। ऑल टाइम ओनली एक्सरसाइज और वर्क कर, करके ही हेल्दी नहीं रहते हैं, रेस्ट करना भी ज़रूरी होता है, ठीक है। We should sleep for at least eight hour daily. हमें कम से कम डेली आठ घंटे की नींद पूरी करनी चाहिए, ठीक है। एट आवर डेली सोना चाहिए। We should never cover our face while sleeping. जब भी हम सोते हैं हमें फेस कवर करके नहीं सोना चाहिए। कुछ लोगों की बैड हैबिट होती है फेस कवर करके सोना, यानी फेस को ढक के सोना। फेस को ढक के कभी नहीं सोना चाहिए, ठीक है। We should go to sleep early and wake up early. जल्दी सोना चाहिए और सुबह जल्दी उठना चाहिए। ये गुड हैबिट है हेल्दी रहने के लिए, ठीक है। We must keep ourselves healthy, fit and active so that we are able to do all our work. अगर हम अपने आप को हेल्दी रखते हैं, फिट रखते हैं, एक्टिव रखते हैं, तो हम सभी काम कर सकते हैं। जो भी काम है हम सब बहुत ही प्रॉपर तरीके से सारा काम कर सकते हैं, ठीक है। और लाइफ को एंजॉय कर सकते हैं बहुत ही अच्छे तरीके से। अगर आप स्वस्थ रहेंगे, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगी, तो आप दिन भर एक्टिव रहेंगे और आप हर काम को अच्छे तरीके से करेंगे और आपको लाइफ को भी अच्छे तरीके से इंजॉय करेंगे, ठीक है। तो ये जो गुड हैबिट्स हैं, रेस्ट करने की habits and good food habits, exercise, body को क्लीन करने की हैबिट्स, ये सारी हैबिट्स आप लोग तीन से चार बार वीडियो देखिएगा ध्यान से, और ये जो हैबिट्स बताई गई हैं इसे आपको फॉलो करना है, ठीक है। ये ओनली पढ़ के भूलने के लिए नहीं है। अगर आप इसे फॉलो करते हैं तो आप एक स्वस्थ, स्ट्रांग और हेल्दी बेबी बनेंगे, ठीक है। हेल्दी बच्चे बनेंगे, हेल्दी स्टूडेंट होंगे, तो आप टॉप कर सकते हैं, पढ़ाई में बहुत आगे जा सकते हैं और आपको कोई मेडिकल ट्रीटमेंट लेने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी, ठीक है बच्चों। तो आप लोगों को एक हेल्दी स्टूडेंट बनना है ना, तो आप लोगों को ये सारी जो हैबिट्स हैं इसे फॉलो करना होगा, जिससे आप एक स्ट्रॉन्ग एंड जीनियस स्टूडेंट बन सकें, ठीक है। तो आज ये चैप्टर आप लोग का Chapter-7 कंप्लीट हुआ। Chapter-6 तो पहले ही कंप्लीट हो चुका है। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे Chapter-8 के साथ। तब तक आप ये सारे चैप्टर्स को अच्छे से पढ़ लीजिएगा, ठीक है बच्चों। Thank you so much for listening me. Be happy, stay healthy, bye bye, have a good day. Channel को सब्सक्राइब कर लेना बच्चों।